नमस्कार, मेरा नाम Brij Dwivedi है, आप देख रहे हैं Live Law. चुनाव आयोग ने aam admi party को नेशनल पार्टी का दर्जा दे दिया है। साथ ही चुनाव आयोग ने एनसीपी, सीपीआई और टीएमसी से नेशनल पार्टी का दर्जा वापस ले लिया है। अब हमारे देश में कुल छह राष्ट्रीय पार्टियां हैं: Congress, Bharatiya Janata Party, Bahujan Samaj Party, Communist Party of India मार्क्सवादी, नेशनल पीपुल्स पार्टी और aam admi party. इसके साथ ही राष्ट्रीय लोक दल से राज्य स्तरीय पार्टी का दर्जा वापस ले लिया गया है। कोई भी पार्टी नेशनल पार्टी तब बनती है जब उसे लोकसभा या विधानसभा चुनाव में चार राज्यों में छह प्रतिशत वोट मिले। aam admi party को दिल्ली, पंजाब और गोवा में छह प्रतिशत से ज़्यादा वोट शेयर मिले थे। इसके बाद गुजरात में करीब तेरह प्रतिशत वोट शेयर मिले हैं। आइए समझते हैं किसी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा कैसे मिलता है। देश में तीन तरह की पार्टियां हैं: राष्ट्रीय, राज्य स्तरीय और क्षेत्रीय पार्टियां। चार अप्रैल दो हज़ार तेईस से पहले भारत में सात राष्ट्रीय पार्टियां थीं, जबकि राज्य स्तरीय दल पैंतीस और क्षेत्रीय दलों की संख्या करीब साढ़े तीन सौ थी। संविधान में किसी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा देने के लिए कुछ शर्तें रखी गई हैं। अगर कोई पार्टी इन शर्तों को पूरा करती है तो उस पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा मिल जाता है। कुल तीन शर्तें हैं, इनमें से कम से कम एक शर्त पूरा करने पर किसी पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा मिल जाता है। पहली शर्त, अगर कोई पार्टी चार लोकसभा सीटों के अलावा लोकसभा चुनाव या विधानसभा चुनाव में कम से कम चार राज्यों में छह फीसदी वोट हासिल करती है तो उसे राष्ट्रीय पार्टी माना जाता है। दूसरी शर्त, अगर किसी पार्टी को चार राज्यों में क्षेत्रीय दल का दर्जा प्राप्त है तो उसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाता है। तीसरी शर्त, अगर कोई पार्टी लोकसभा की कुल सीटों में से दो फीसदी सीटें कम से कम तीन राज्यों में जीतती है तो उसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाता है। राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिलने से कुछ फायदे भी पार्टी को मिलते हैं, जैसे राष्ट्रीय पार्टियां अपना सिंबल या चुनाव चिन्ह देश भर में सुरक्षित कर सकती हैं। राष्ट्रीय पार्टियों को नेशनल मीडिया पर फ्री एयर टाइम मिल जाता है। साथ ही राष्ट्रीय पार्टियां चुनाव प्रचार के लिए अधिकतम चालीस स्टार प्रचारक रख सकती हैं। इनके यात्रा खर्च को उम्मीदवार के चुनाव खर्च में नहीं रखा जाता। राष्ट्रीय पार्टियों को नामांकन दाखिल करने के लिए केवल एक प्रस्तावक की जरूरत होती है, अन्य पार्टियों को दो प्रस्तावक चाहिए। इसी तरह के legal अपडेट्स पाने के लिए देखते रहिए Live Law. शुक्रिया।